अब दोस्तों स्टॉक मार्केट में आपका स्वागत है चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आज हम एनलिस करेंगे और समझेंगे बैंक आफ इंडिया से यहर पर जितने भी नए हो चैनल पर ज़रूर लाइक करते हैं और चैनल पर नए विजिट करने सब्क्राइब पने ना पर दिखा रहा है गुगल के मध्ध हम से महर इसका उन्सेट करती सब्क्रोजिंग यह पांच दिक कर चार्ट अब देख लेजिए तो आठीक पर परच्प परसेगी रहा है बहुत काफी एक गिरा है पाचे दिन में अब बाड़ा पसंट साधी रहा है और एक मन अब देख देखेंगे प्येस का सब्टाइट है वहीं पर सब जगह पर चल लें कोई इधर उधर नहीं है अब देखेंगे यूनियन बैंक चैन्पिन वीव पर चल लाएं तो चलिए आगे और भी बिडिवी स्टार्ट करते हैं और मैं समस्ते हैं इस इस वेकाफ इंडिया को चलिए सब्सक्राइब को चलिए और वीडियो समझते हैं अगर इसकी मार्केट कैप देखा जाए तो आप देखेंगे कि इसका 24,334 करोनों का मार्केट कैप है हाई है 101 लो यह 38 और इसका स्टॉक पी है 12 भूक वेल्यू ए 111 डिवीडे ने भी कुछ नहीं दे रहा है और वही है चार्टास मुन चाहत्तर फेसलियो यह 10 चलिए इसका प्रॉफिट और लस देखते हैं कि देखिए नेट प्रॉफिट देख लिजिए आप 2020 में यह तक्रीबन माइनस में था 2967 करों का फिर मार्च 2021 में आकर 2160 करों का यह नेट प्रॉफिट किया है तो यह काफी उपर यह सियर मतलब गम रखता है जाने के लिए अब इसका वायराटा निकालेंगे स्टॉक सी ज कि यार एक साल का 22 परसंट का इसका रिटर्न है और इसका आप देखेंगे कि डेप्ट है कि छे लाकूं सटे या पांसवाटा करों का डेप्ट है और इसके पास है 42,408 करों का यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि यह सू बैंक है सरकारी बैंक है जब भी कोई बैंक में कि नुक्सान होती है तो सरकार भार पाया करने के लिए पांदस-पंदर भी से लागा देती है और सारे बैकों कस्यार भागने के लिए त्यार हो जाते हैं तो चलिए इतना ही एजुकेशन परपस वीडियो था अपना एलिस करकर कोई भी सौधा कर दिएगा चाहें झाल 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 झाल